हेलो एवरिवन, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज हम चाए की रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं, चाए वैसे तो रोजाना हम अपने घर में सभी बना कर पीते हैं, लेकिन चाए में अगर हम चीनी डालने के ये तरीके को अच्छे से जान ले, तो चाए का स्वात बहुत ही अच्छा बनता है, और इस तरह से चाए बनाने के पाद आप कभी भी दूसरे तरीके से चाए नहीं बनाएंगे, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो, इसके लिए हमने एक पतीले में दो चमचीनी ले ली है, और इसको अब हम गैस पे रखतेंगे, गरम होने के लिए, च इसको भी से हिला लेंगे, ताकि चीनी जलेना, इस तरह से चीनी को केरमलाइज करके, हम चाए के स्वाद को दोबना बना सकते हैं, अब ये देखिए हमारी चीनी मेल्ट होने शुरू हो गई है, आज को धीमा ही रखेंगे, धीमी आज पर इसको पूरी तरह से पिघलने तक चीनी को हम पकाएंगे, और इसका कलर हलका सा ब्राउन होने तक रखेंगे, अभी इसका कलर ब्राउन हो गया है, थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देंगे, मैं यहाँ पर एक कप चाए बना रही हूँ, आप अपने अनुसार जितनी चाए बनानी हो, उसके हिसाब से पानी और अब हमने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है, यानि एक कप मैंने पूरा पानी इसमें डाल दिया है, और अब हम थोड़ी सी अद्रक, एक छोटी इलाइची और थोड़ा सा सौफ को लेकर के उट लेंगे, उटने से मसालों का पूरा स्वाथ बाहर निकलाता है, और इसको हम इस पानी में डालेंगे और साथ में डालेंगे चाय की पती और चीनी आपको थोड़ी ओर डालनी होगी बाद में जितनी आपको डालनी हो अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और उबाल आने के बाद हमने अब इसमें डाल दिया है दूद दूद डालने के बाद हम इसको 3-4 मिनट तक चाय को पकाएंगे एक उवाल आने के बाद हम गैस को थोड़ी सिंपे कर देंगे और उसको कम से कम 3-4 मिनट तक चाय को पकाएंगे धिमी आज पर चाय पकाने से चाय पत्ती का कलर अच्छे से निकल कर आता है और चाई का स्वाद भी अच्छा आता है इस तरह से हम चाई को हिला हिला के या किसी कटोरी से उपर नीचे ऐसे हिला हिला के चाई को पका लेंगे और ये देखिए हमारी चाई दयार है अब हम इसको अपने कप में छानेंगे और चाई की चुस्कियों का आनंद लेंगे इस तरह से एक बार चाई आप बना कर देखिए आप अपनी पिछले वाली चाई जो आप बनाते थे उसको बनाना भूल जाएंगे वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर अवश्य कीजिए और चानल को सब्सक्राइब किये बिना ना जाएं तो मिलते हैं आपसे अगली किसी वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत